इस बार Bigg Boss OTT 2 के घर में एक कंटेस्टेंट हैं जिसकी काफी चर्चा हो रही है। वो अपने चुलबुले अंदाज में लोगों को अपना दीवाना बना रही हैं। वो कोई नहीं बल्कि बिहार की बेटी मनीषा रानी है। मनीषा इससे पहले DID और द कपिल शर्मा शो में भी अपनी फनी कॉमेडी की वजह से दिख चुकी हैं और अपनी चटपटी बातों से सभी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया है। तो आज हम आपको मनीषा रानी के जीवन के बारे में विस्तृत जानकारी देने वाले हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। बिहार के मुंगेर में जन्मी मनीषा रानी एक डांसर और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। मनीषा को पहचान टिकटॉक वीडियोज बनाकर मिली। टिकटॉक बैन होने के बाद उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर भोजपुरी भाषा में फनी वीडियो बनाकर खूब सुर्खियां बटोरी थीं। इंस्टाग्राम पर उन्हें लगभग अट्ठावन लाख लोग फॉलो करते हैं। Manisha Rani Bigg Boss OTT दो में बतौर कंटेस्टेंट घर में हैं और अपने मजाकिया अंदाज से देश की जनता का दिल जीत रही हैं। उनके पिता का नाम मनोज कुमार चंडी है जो ट्रांसपोर्ट कुरियर ऑपरेटर है और मां का नाम रागनी देवी है जो एक गृहिणी है। मनीषा के एक बहन और दो भाई हैं। बड़ी बहन का नाम सारिका कुमारी और भाई का नाम रोहित राज है। साल 2015 में Manisha Rani dance reality show Dance India Dance में सेलेक्ट हो गई और पीबी राउंड तक भी पहुंच गई थी। इसके बाद मनीषा को द कपिल शर्मा शो के एक एपिसोड में भी दिखाई दे चुकी है। उस शो में कार्तिक आर्यन और सारा खान आए थे, तब भी मनीषा कार्तिक आर्यन के साथ भोजपुरी अंदाज में फ्लर्ट करती हुई नजर आई थी। साल 2019 के बाद उन्हें एनटीवी के एक सीरियल गुड़िया रानी सभी पर भारी में काम करने का मौका मिला। हालांकि किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। जब शूटिंग शुरू होने वाली थी तब कोरोना आ गया और पूरे देश में लॉकडाउन लग गया और शूटिंग कैंसिल हो गई। हमने आपको मनीषा रानी के जीवन के बारे में बताया। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी जरूर पसंद आई होगी। अगर आपका कोई सुझाव है तो कमेंट करके जरूर बताइए।